हेलो गाइस, कैसे हो? आई हो आप लोग सब अच्छे होंगे और अपने अपने घरों में सुरक्षित होंगे। तो देखिए, यहाँ हम लाए हैं सरसों का साग, जो कि बनाने वाले हैं सरसों का साग। और यहाँ लाए हैं मिर्च, जो कि मिर्च के बनेगा पराठा। और मेरे हस्बैंड जी को बहुत पसंद है, सेम भी लाए हैं। और उसके बाद पालक भी लेके आए हैं। तो आलू पालक बैंगन की सब्ज़ी भी पसंद है। और उसके बाद गोभी भी ले आए हैं, बैंगन लाए, प्याज लाए, नया आलू भी लाए, पुराना आलू भी लाए हैं। तो हम तो सरसों के साग का भुजिया बनाएँगे। आप लोग को खाना है तो आ जाइएगा सरसों के साग का भुजिया और रोटी। ये नया आलू है तो हम सोचे नया आलू के चलते हैं, देखते हैं पहले स्वाद आता है कि नहीं, स्वाद रहेगा तो फिर ले जाएँगे। इसीलिए एक किलो लाए हैं। तो मरचा का देखिए भरवा भी बनता है, तो हम थोड़ा सा भरवा बना लिए हैं चार पीस का, जो कि मेरा बाबू भी इसको खाता है। ये मिर्ची झाल नहीं होती इसीलिए। यहाँ मेरा भरवा पक गया था। यहाँ मेरा सरसों के साग का भुजिया भी पक रहा था, जो कि उसके भाप से कैमरा में मतलब धुंधलापन हो जा रहा था। तो देखिए, और उसके <clears throat> बाद हमारे यहाँ बहुत बारिश हो रही है, जो कि आप लोग को हम दिखाए हैं। तो रात से ही हो रहा है बारिश। और यहाँ देखिए मेरा भरवा तेल निकल रहा है, साइड करके रख दिए मतलब, तो जितना तेल होगा उसका सब निकल जाएगा। और यहाँ इसमें ना हम प्याज भी डाले हैं सरसों में, क्योंकि हमको भुजिया बनाना है, तो सब साथ में डाल के फ्राई करके सूखी मिर्च डाल दी है। तो यहाँ हमारा सब्जी भुजिया बोलिए, सब्जी बोलिए, जो भी बोलिए, पक गया है। अब इसको किसी भी चीज़ के साथ हम लोग खा सकते हैं, रोटी के साथ, चावल के साथ। तो हम बना रहे हैं रोटी और सरसों का साग और गरम गरम रोटी बहुत अच्छा लगता है। अगर आप लोग को भी खाना है तो आ जाइए, गर्मा गर्म खिलाते हैं। और यहाँ हमारी थाली देखिए लग गई है, मिर्च और रोटी और सरसों का साग। तो अगर वीडियो अच्छा लगता है, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिएगा। चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए फिर मिलेंगे आप लोगों से किसी किसी अच्छे ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।